Good morning, Banaras.
Good morning, नमस्कार, सुप्रभात, कैसे हैं आप? जानते हैं स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आप सुन रहे हैं आपकी वाणी आकाशवाणी। शुरू हो चुका है बनारस का number one programme Good Morning Banaras. मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट Mala. बनारस आज है बुधवार, फरवरी माह की आठवीं तारीख। उसके साथ ही है वैलेंटाइन वीक का दूसरा दिन यानी प्रपोज डे। तो बनारस हो जाइए तैयार करने अपने प्यार का इजहार अपने दोस्तों, अपने रिलेटिव्स और अपने परिवार के साथ, और सेलिब्रेट कीजिए आज का ये खास दिन। जिंदगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी इन लबों पे मुस्कान है, क्योंकि जीना जब हर हाल में है तो मुस्कुराकर जीने में क्या नुकसान है। दोस्तों, मुस्कुराना और हंसना रक्तचाप को कम करने में मदद करता है, जो हमारे दिल के लिए बेहद ज़रूरी है। हमारे शरीर को हमारी हंसी तनाव जैसे स्थितियों से निपटने में मदद करता है। जो लोग मुस्कुराते हैं वे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। होठों पर खिली मुस्कान हमारे सौंदर्य को कई गुना बढ़ा देती है। वहीं जब हम किसी से मुस्कुराते हुए मिलते हैं तब वह मुलाकात यादगार हो जाती है। दोस्तों, मुस्कुराहट सिर्फ हमारे संबंधों के लिए ही नहीं बल्कि हमारे स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद है। मुस्कुराहट एंडोर्फिन, सेरोटोनिन और प्राकृतिक दर्द निवारक को रिलीज करती है। ये तीनों ट्रांसमीटर मिलकर हमें सिर से पैर तक स्वस्थ रखते हैं। ये प्राकृतिक रसायन हमारे मूड को अच्छा करते हैं, बल्कि ये हमारे शरीर को आराम देते हैं और शारीरिक दर्द को कम करते हैं। और हाँ बनारस, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात जो हम सब के लिए बेहद ज़रूरी है, स्माइल हमारे चेहरे की सुंदरता के साथ साथ पेट को भी स्लिम बनाती है। So keep smiling for beautiful face and stay slim and fit with smile. Bharat की सबसे प्राचीन नगरी, जो शिव को है सबसे प्यारी, जहां नजर आती है सनातन धर्म की गहराई और होती है मोक्ष की प्राप्ति। महादेव के त्रिशूल पर टिकी आध्यात्मिक नगरी काशी, जिसे कोई Varanasi के नाम से जानता है तो कोई इसे बनारस कहना ज्यादा पसंद करता है। काशी की गलियां, गंगा किनारे घाटों पर बैठना, गंगा आरती में शामिल होना और काशी विश्वनाथ के दर्शन करना, कचौड़ी जलेबी के नाश्ते से लेकर चटपटी चाट, मुंह में घुलने वाली मलइयो और ठंडी ठंडी लस्सी काशी में जीने का एहसास दिलाते हैं। काशी के इस जिंदा दिल चेहरे के पीछे छुपा है एक और चेहरा, जिसे कहते हैं स्वर्ग का द्वार मणिकर्णिका घाट, जो हम सभी को जीवन के कटु सत्य से परिचित कराता है। जो आया है वो जाएगा, राजा रंग या हो फकीर, जो वास्तविक और सत्य है। दोस्तों, काशी के चौरासी घाटों में से एक है मणिकर्णिका घाट। कहते हैं यहाँ दाह संस्कार करने से व्यक्ति की आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है, इसलिए हमारी काशी मोक्ष की नगरी भी कही जाती है। मणिकर्णिका घाट को अंतिम संस्कार के लिए सबसे पवित्र माना जाता है। बताया जाता है कि मणिकर्णिका घाट को भगवान शिव ने अनंत शांति का वरदान दिया है। इस घाट की विशेषता है कि यहाँ चिता की आग कभी शांत नहीं होती। यहाँ पर भगवान विष्णु ने हजारों वर्षों तक इसी घाट पर भगवान शिव की आराधना की थी। शिव जी ने शिव जी शिव जी विष्णु जी ने शिव जी से वरदान मांगा कि सृष्टि के विनाश के समय काशी को नष्ट न किया जाए। भगवान शिव और माता पार्वती विष्णु जी की प्रार्थना से प्रसन्न होकर यहाँ आए थे, इसलिए कहते हैं काशी अविनाशी है। तभी से मान्यता है कि यहाँ मोक्ष की प्राप्ति होती है। वहीं ऐसा भी कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने शिव पार्वती के लिए यहाँ स्नान कुंड का निर्माण किया था, जिसे हम लोग मणिकर्णिका कुंड के नाम से जानते हैं। स्नान के दौरान माता पार्वती का कर्णफूल कुंड में गिर गया, जिसे महादेव ने ढूंढ कर निकाला। देवी पार्वती के कर्णफूल के नाम पर इस घाट का नाम मणिकर्णिका घाट हुआ। इसके साथ ही मान्यता है कि भगवान शिव ने देवी सती के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार इसी घाट पर किया था, जिस कारण इसे महाशमशान भी कहते हैं। मणिकर्णिका घाट पर आज भी महाकाल द्वारा जलाई गई जोत से हर चिता को मुखाग्नि दी जाती है। बनारस ये स्वर्ग का वो द्वार है, मोक्ष की वो धरती जिसकी देखरेख स्वयं महाकाल करते हैं। अर्थियों का अंबार, जलती चिताएं, चिताओं से उठता धुआं और गंगा में बहती अस्थियां, मणिकर्णिका घाट का ये रूप इंसान को जीवन के असलियत से रूबरू कराता है, जो अपने अहंकार लोभ में ये भूल जाता है कि उसे भी एक दिन इस दुनिया से चले जाना है, क्योंकि ये शरीर मिट्टी का एक खिलौना है जिसे अंततः मिट्टी में ही मिल जाना है। बनारस, अब आइए जानते हैं देश, दुनिया और शहर बनारस की बातें।
Varanasi के सरकारी अस्पतालों और स्वास्थ्य केंद्रों पर ईसीजी और थ्रोम्बोलिसिस की सुविधा जल्द ही शुरू हो जाएगी। इसके बाद हृदय रोग के मरीजों को जांच की सुविधा के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। और स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को पोषण युक्त भोजन मुहैया कराने के साथ ही अब उनके स्वास्थ्य की भी हर महीने जांच की जाएगी। इस पहल से प्रत्येक बच्चे के स्वास्थ्य की पूरी जानकारी स्कूल के पास होगी। वहीं इससे देश भर के ऐसे जिलों और ब्लॉक की पहचान हो सकेगी जहां पोषण का स्तर खराब है। और भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य चार मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला 9 फरवरी से 13 फरवरी के बीच नागपुर में खेला जाएगा और दूसरा टेस्ट मैच 17 से 21 फरवरी के बीच दिल्ली में, तीसरा टेस्ट मैच 1 से 5 मार्च पाँच मार्च के बीच धर्मशाला में और चौथा टेस्ट मैच 9 मार्च से 13 मार्च के बीच अहमदाबाद में खेला जाएगा। Banaras अब आइए जानते हैं 8 फरवरी को देश दुनिया में कौन सी बड़ी घटनाएं घटी थी जिसने इतिहास के पन्नों पर अपना प्रभाव छोड़ा। महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस उन्नीस में जर्मनी के केल से एक नौका के जरिए जापान के लिए रवाना हुए थे आज ही के दिन यानी 8 फरवरी के दिन। और महारानी एलिजाबेथ उन्नीस में ब्रिटेन की महारानी और राष्ट्रमंडल देशों की अध्यक्ष बनी थी आज ही के दिन। दिल्ली एयरपोर्ट पर आज ही के दिन उन्नीस में पहली बार प्रीपेड टैक्सी सेवा शुरू की गई। और अब आइए जान लेते हैं उन महान शख्सियत के बारे में जिनका आज है जन्मदिन। देश के तीसरे राष्ट्रपति जाकिर हुसैन का जन्म आज ही के दिन अठारह में हुआ था। 1925 में प्रसिद्ध भारतीय ठुमरी गायिका शोभा गुर्टू का जन्म भी आज ही के दिन हुआ था। और गजलों को भारत के हर घर में पहचान दिलाने वाले गायक जगजीत सिंह का जन्म आज ही के दिन 1941 में हुआ था। उन्नीस में आज ही के दिन क्रिकेटर अजहरुद्दीन का जन्म हुआ था और उन्नीस सौ इक्यावन में हिंदी के मंचीय कवियों में से एक अशोक चक्रधर का भी जन्मदिन आज ही के दिन है। अब आइए जानते हैं उनके बारे में जो आज के दिन हमसे विदा होकर चले गए। महान लेखक कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी का निधन 1971 में आज ही के दिन हुआ था और आज़ादी के लिए संघर्ष करने वाली महिला क्रांतिकारियों में से एक कल्पना दत्त का निधन भी आज ही के दिन उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था।
और अब आइए जान लेते हैं आज का मौसम का हाल। आज का न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान तीस डिग्री सेल्सियस रहने वाला है और मौसम सामान्य रहने वाला है। बनारस फरवरी का महीना बदलते मौसम का महीना होता है। दिन में गर्मी और सुबह और शाम अच्छी खासी ठंड रहती है। इस समय थोड़ी भी लापरवाही बरतने पर हम बीमार हो सकते हैं, तो लापरवाही बिल्कुल न बरतें क्योंकि बदलते मौसम में संक्रमण तेजी से फैलता है। ऐसे में हमें अपने इम्यूनिटी को स्ट्रांग करना बहुत ज़रूरी है, तभी हम अपने शरीर को अलग अलग बीमारियों से बचा पाएंगे। सो बनारस स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते रहें। आज का गुड मॉर्निंग का सफ़र बस यहीं तक, इसी वादे के साथ कि फिर होगी मुलाकात कार्यक्रम मधुरिमा में सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर। तब तक के लिए अपनी रेडियो दोस्त माला को दीजिए इजाज़त। Good bye, take care.
Good morning, Banaras. Good morning, Banaras.